नमस्क्राइब मैं उदीपर्ग और आप देख रहें ब्येस के रोक्स वीडियो का टाइटल देखे तो आपको समझ में आई ही चुका है कि यहां किस मुद्दे भर बात होने वाली है बाबा राम देव जो आए दिन कुछ भी कहते रहते हैं मैं बाबा राम देव को बाबा न काफी सारे सवाल उन्हों ने खड़े किये जिसके जवाब में इंडियन मेडिकल असोसियेशन ने तक्रीबन हजार करोड का मानानी का दावाब गिरा जो है वो बाबा राम देव उनकी कंपनी जो है उनको पर कर दिया है अब देखिए यहां पर जब तफ्तीश या ज्याद ज बैसे लोगों को भगवा वस्तर पहन वालों से बहुत जबाता तक्लीफ है मतलब कोई भगवा वस्तर पहन कर कुछ उपदश्देरा आरह और अंद भगता है यह है वो है अनपन गवार यह क्या जाने है बट अगर कोई इंसन को टाई लगाकर लेकर हीलिंग करे या बात कर लोग उसको सर आंखों पर बिठा लेते हैं वहां कोई नहीं पूछता या वहां कोई नहीं सवाल करता कि यह क्या ढोंग पंती चल रही है यही कुछ मेंटेलिटी लोगों की है जिसके बारे मैं आज यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ तो बाबा रामदेव के बारे में तो आप सब को पता होगा लेकिन इंडियन मेडिकल असोसियेशन के जो चीफ हैं जिनका नाम है जॉनरोस आस्टिन जैलाल इंशॉर्ड डॉक्टर जैलाल ज आप चाहें तो क्लिक करके पढ़ लीजेगा अच्छे से पढ़ लीजेगा कि कैसे वो एक तरह से खुद एक रिस्पॉंसिबल पोजिशन में बैटे हुए हैं आई एंडियन मेडिकल असोसियेशन जो कहता है कि वो मॉडरन साइंस और साइंटिफिक पद्दिती से उपचा अपने उस इंटेव्यू में कुबूल करा कि यह जो कोरोना वाइरस से यह दवा डॉक्टर से यह तो जीजस की वज़े से ठीक हो रहा है जीजस का फोकस अब अमेरिका से इंडिया पे शिफ्ट हो चुका है इसकी वज़े से कोरोना केसिस कम हो रहे हैं मुझे पता कि आप हर चीज को धर्म के चश्मे से देखते हैं वो यहाँ पर लॉजिक या फिर फैक्ट नहीं देखेंगे यहाँ पर बोलेंगे दियस के तु तो अब क्रिश्यानिटी के खिलाब बोल रहा है जी नहीं मैं सिर्फ फैक्ट की बात कर रहा हूँ आयरवेद और योग के फायदे ह होते हैं ठीक है इस बारे में अगर राम देव बोलता तो हम उसे अनपढ़ गवार जाहिल बोल देते हैं लेकिन एक रिस्पॉंसिबल पोजिशन पर बैठा हुआ डॉक्टर अगर मेडिकल साइंस की बात ना करते हुए डॉक्टर को क्रेडिट ना देते हुए सारा क्रेड अब यह जो आएम है इसके उपर मैंने एक पोस्ट लाली कम्मुनिटी पोस्ट यूट्व में अपने इस चैनल पर कि बल्ब उनको आये में अप्रूव कर दिया कि यह जो बल्ब है यह 99.9% जम्स मार देता है यह लाइजॉल है यह डॉर मैक्स है यह सब 99.9% कीटानों मार अगर यह साफसफाई वाली चीज़ें को इतनी मार देती है तो कोरोना की केसिस क्यों बढ़ गए लोग अपने घवरों में तो इन चीज़ों को इस्तवाल करी रहे ना के तुरू अगर कोरोना फैल गया तो फिर क्या देखकर आई एम एन इन चीज़ों को पब्लिक के बीच में उतार दिया रामदेव की जो मेडिसिन से उने आई एम एन शुरू से ही रिचेक्ट कर दिया कि इनका क्लिनिकल ट्रायल हो उसके बगार आप यह चीज़ें नहीं सिया राम ने फैब्रिक निकाल दी कि यह कपड़ा पहलो तो एंटी कोरोना वन जाओ मतलब कोरोना नहीं होगा तो इन सारी चीज़ों के क्लिनिकल ट्रायल कभ लिये थे आई एम ए ने इन चीज़ों को मार्केट में उतारने से पहले यहां प्रॉब्लम बस एक ही है कि आई लेकिन आयरुवेद पर्देती से बने हुई कोई भी दवा आयरे में अप्रूब नहीं करता है इसके वारे में अगर मैं डायरेक्ट शब्दों में कहूं तो यह जो हमारी आयरुवेदिक पर्देती यह जो हमारा खुद का कल्चर है इसको डॉक्टर जे जैलाल काफी करते हैं मतलब एक रिस्पॉंसिबल पोजिशन पर बैठने के बावजूद वो ऑपोजिशन का जो प्रोपोगेंडा होता उसे जस्टिफाय करते हैं वेक्सिनेशन का मजाक वगरा उड़ाया था आयरुवेद का मजाक तो खेर वो उड़ाते ही हैं तो जब आप खुद एक लेकिन आप तो डॉक्टर हो ना तो आपको तो मेडिकल साइंस की या फिर नहीं नहीं टेक्नोलोजी की बात करनी चाहिए लेकिन नहीं आप तो यहां पर भी एक सिल्वा लाइनिंग देख रहे हो कि अभी जीजस का फोकस जो है वो यूजस से शिफ्ट होकर इंडिया पर चुका है जितने भी लोग से ठीक हुए वो सर्फ जीजस की बदोलब ठीक हुए हैं तो फिर कहीं न कहीं आप भी तो वही चीज कर रहे हो जो राम देव ने की आप भी डॉक्टर का क्रेडिट चीन रहे हो अगर राम देव कह रहा है कि एलोपेथि से ठीक नहीं हुए तो पिर आप भी तो वही कह रहा हुए आपका कहने का मतलब भी जाए है कि यह सब कुछ देथि ऐ आप भी डॉक्टर्स का क्रेडिट चीन रहे हो आप भी यह मानते हो कि यह जितनी मौते हुए या जितने लोग बचे है वो सब उपर वाले की बदोल बचे हैं तो कहीं न कहीं की क्रेडिट, उनका मेहनत, वो सब कुछ आप भी चीन रहे हैं, तो फिर आप में और राम देव में कोई डिफरेंस तो है नहीं है, दोनों पाटी एक गूसरे पर कीचार उचाल रही है, लेकिन इस हमाम में दोनों ही नंगे हैं, वो अगर अपनी आयरवेदिक पद्दिती को बेस्ट बोल रहे हैं, तो यह अपनी हीलिंग थेरेपी को बेस्ट बोल रहे है, राम देव ने कान ऐसा पकड़ा, तो हो हला, जे जयलाल ने कान ऐसा पकड़ लिया, उस पर सब चुप हो गया, उन्हें कोई कोछ नहीं बोलेगा, बिकोज वो टाइ लगाते हैं, कोट पहनत इंग्लिश में बात करते हैं लेकिन काम तो भी रामदेव जैसा ही कर रहा है तो अगर आपको रामदेव घलत लग रहा है तो डॉक्टर जे जैलाल तो सही लगी नहीं सकते और अगर आपको डॉक्टर जे जैलाल सही लग रहा है तो फिर आपको रामदेव भी सही लगना चा कोनों ही कहीं न कहीं डॉक्टर्स की मेहनत का क्रेडिट चीन रहे हैं और बहुत सारे लोग है जो कि यह जो एक लाइजॉल या फिर बूस्ट इन चीजों को जस्टिफाय करते हैं यहां इंडियन मेडिकल एस्सेशन की दोगला पंती साफ साफ दिखाई दे रही है वह आयरव के वीडियो में कर देता हूँ खत्म अब आप कमेंट करें आपके ओपीनियन क्या आपको नहीं लग रहा कि रामदेल को तो अनपढ़ गवार बोलकर अब धुतकार देते हो लेकिन वही काम अगर कोई कोट पेंट टाई पहन कर अंग्रेजी में बात करके एक रिस्पॉंसि वीडियो देखा आपका बहुत धन्यवार्द